हेलो फ्रेंड्स, थंबनेल देख के ये आप समझ ही गए होंगे कि ये वीडियो में मैं वो सारे फैब्रिक्स की बात करने वाला हूँ जो स्पेसिफिकली कुर्ते के लिए यूज़ होते हैं एंड दूसरे जिस पे अस्तर मतलब लाइनिंग का कपड़ा चढ़ता है। Hello friends, you are very much welcome to my channel. मेरा नाम है hardik gadhia और मैं एक रिटेलर हूँ कुर्ते के फैब्रिक्स में। पिछले वीडियो में मैंने cotton, cotton mix, khadi and linen जैसे कपड़ों की बात की थी जो कुर्ते के लिए तो यूज़ होते हैं बट शर्ट के लिए भी यूज़ होते हैं। तो चलिए बिना आपका टाइम वेस्ट किए ये वीडियो शुरू करते हैं। ओके, ये वीडियो के टॉपिक्स आपके लिए बहुत ज़्यादा यूनिक एंड इंटरेस्टिंग रहने वाले हैं। सबसे पहला टॉपिक है जॉर्जेट एंड शिफॉन। वेल, ये सबसे ज़्यादा डिमांडिंग बट बहुत डिबेटेबल एंड कंफ्यूजिंग फैब्रिक रहा है। प्रीवियसली ये सिर्फ फेमिनाइन या फिर फीमेल फैब्रिक्स कहलाता था, बट अभी ये मेंस एथनिक में भी बहुत ज़्यादा डिमांडिंग एंड डोमिनेटिंग फैब्रिक बन चुका है। वीडियो कंटिन्यू करने से पहले मैं आपका सिर्फ एक मिसकंसेप्शन या फिर एक मिथ तोड़ना चाहता हूँ। इवेंचुअली कुछ मिनट्स में आप ये रियलाइज़ कर लोगे कि जॉर्जेट एंड शिफॉन ये कोई फैब्रिक्स नहीं है, ये एक वीविंग है, ये एक टाइप की बुनाई है। सबसे पहले जॉर्जेट एंड शिफॉन की सिमिलैरिटीज़ की अगर हम बात करें तो सबसे पहली सिमिलैरिटी ये है कि जॉर्जेट एंड शिफॉन ये दोनों कॉटन, विस्कॉस, लिनन, पॉलिएस्टर जैसे धागों की बुनाई से बनते हैं। जॉर्जेट एंड शिफॉन की एक सिमिलैरिटी ये भी है फ्रेंड्स कि दोनों एक ही टाइप के वीविंग से बनते हैं जिसे एस एंड जेड टाइप की वीविंग कहते हैं। एस एंड जेड टाइप की वीविंग एक प्लेन वीव का सब टाइप है। अगर मैं सिंपल वे में समझाऊँ फ्रेंड्स, then S shape के धागों की वीविंग जेड शेप के धागों के साथ एक स्पेसिफिक वे में होती है। एंड तीसरी सिमिलैरिटी ये है फ्रेंड्स कि जॉर्जेट एंड शिफॉन दोनों क्रेप फैमिली के हैं, मतलब थोड़े ट्रांसपेरेंट रहते हैं दोनों, दोनों रिंकल्स वाले रहते हैं एंड दोनों में एक नेट का फिनिश आता है। अगर हम जॉर्जेट एंड शिफॉन के डिफरेंसेस की बात करें तो फ्रेंड्स सबसे पहला है थिकनेस एंड थिननेस। शिफॉन ज़रा से थिन धागे से बनता है, मतलब पतले धागे से बनता है। जॉर्जेट कंपैरेटिवली जाड़े धागे से बनता है। अगर हम वेट की बात करें तो क्योंकि शिफॉन पतले धागे से बनता है उसका वेट कंपैरेटिवली कम रहता है, जॉर्जेट का वेट ज़रा सा ज़्यादा रहता है। फ्रेंड्स ये एक फैक्ट है कि आप भले कितने भी वीडियोस देख ले, कितने भी ब्लॉग्स रीड कर लीजिए कि शिफॉन और जॉर्जेट के बीच फ़र्क क्या है, वो आपको नहीं समझेगा। जब तक आप प्रैक्टिकली कोई शॉप में जाके उसको फील नहीं करोगे आपको ये डिफरेंसेस नहीं समझेंगे। वेल, नेचुरल फैब्रिक के जॉर्जेट बहुत ज़्यादा सॉफ्ट रहता है, बट पॉलिएस्टर जॉर्जेट में भी इतना प्रोसेसिंग होता है कि वो अभी पॉलिएस्टर फैब्रिक भी बहुत ज़्यादा सॉफ्ट आने लगे हैं। तो जब तक आप कोई शॉप में जाके रेगुलर बेसिस पे उसको फील नहीं करोगे ये सारी इन्फॉर्मेशन आपके लिए सिर्फ इंटेलेक्चुअल लेवल पे ही यूजफुल होगी। At the end friends, market scan मारना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फ्रेंड्स, आज मार्केट में जॉर्जेट एंड शिफॉन बहुत ज़्यादा डोमिनेटिंग फैब्रिक है एंड उसका रीज़न भी है फ्रेंड्स, कुर्ते पर जॉर्जेट एंड शिफॉन के कपड़े पे बहुत ज़्यादा अलग अलग टाइप की एम्ब्रॉयडरीज हो जाती है, जैसे chikankari work and mirror work. Georgette and chiffon के अलावा फ्रेंड्स, सिल्क भी एक बहुत इंपॉर्टेंट फैब्रिक है अगर हम कुर्ते के पर्सपेक्टिव से बात करें तो। ओके, सिल्क में टोटल तीन टाइप के सिल्क फैब्रिक्स अवेलेबल रहते हैं। पहला है प्योर सिल्क, दूसरा है रॉ सिल्क एंड तीसरा है डुप्लीकेट सिल्क। अगर हम डुप्लीकेट सिल्क की बात करें तो डुप्लीकेट सिल्क आज मार्केट में 500 से लेके 2500 के बीच बेचे जाते हैं। रिटेलर्स ओरिजिनल सिल्क बोल के उसको बेचते हैं एंड कस्टमर्स ओरिजिनल सिल्क बोल के उसको ख़रीद लेते हैं। अगर डुप्लीकेट सिल्क के एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस की बात करें तो वेल, उसका one of the main advantage ये है फ्रेंड्स कि उसमें आपको बहुत सारी वेराइटीज़ एंड नॉवेल्टीज़ मिल जाती है, वो भी बहुत रीजनेबल बजट में। वेल डिसएडवांटेज फ्रेंड्स उसका एक ही है कि वो कपड़ा हमें बहुत गर्म करता है। अगर किसी को स्वेट इशू है या फिर स्किन इशू है, स्किन में रैशेस आ जाते हैं, तो वो डुप्लीकेट सिल्क कभी पहन नहीं पाएगा, स्पेशली धूप में। एंड अगर raw silk and original silk की बात करूँ तो फ्रेंड्स फ्रेंड्स ये दोनों टाइप के सिल्क सारे रिटेलर्स नहीं रखते एंड उसका रीज़न भी है फ्रेंड्स, सारे रिटेलर्स का काम ही नहीं है कि वो ये फैब्रिक रख सके, क्योंकि फ्रेंड्स ये बहुत ही महंगा कपड़ा है। इसको बनाने का कॉस्ट, ये सिल्क को बनाने का कॉस्ट, उसका मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट बहुत ज़्यादा रहता है एंड फ्रेंड्स उसका मेंटेनेंस कॉस्ट भी बहुत ज़्यादा रहता है। अगर आप टाइम टू टाइम सिल्क के कपड़े को मेंटेन नहीं करते देन वो सड़ जाता है, वो पेरिश हो जाता है। ये रीज़न की वजह से फ्रेंड्स बहुत बार raw silk and original silk के नाम पे साटन, डुप्लीकेट सिल्क या फिर कॉटन मिक्स कपड़ा बेच दिया जाता है। तो मेरा सिर्फ आपको ये सजेशन रहेगा कि अगर आपको ओरिजिनल सिल्क ख़रीदना है देन वो एक प्रीमियम और अच्छी दुकान से ख़रीदना जो जेन्युइनली उसके लिए पॉपुलर हो, जैसे खादी भंडार खादी के लिए पॉपुलर है। सो आई होप फ्रेंड्स ये वीडियो की इन्फॉर्मेशन आपके लिए हेल्पफुल रही हो। Thank you.